हरी प्याज आलू बनाने के लिए मैंने लिया है चार से पाँच आलू, इन्हें मैंने मोटा मोटा पीस में काट लिया है और वॉश करके रख लिया। और यह है प्याज, लगभग आधा किलो प्याज है, उसकी जो ग्रीन वाली होती है पत्ती वो भी काट ली है और जो ऊपर प्याज होती है वो भी मैंने काट लिया है बारीक बारीक और वॉश भी कर लिया है, इसे मैं रखूँगी साइड में। यह है चार टमाटर, मैंने मोटे मोटे कट कर लिए हैं, टमाटर आपको ज़्यादा लेना है तो मैंने चार टमाटर लिए हैं मोटे मोटे। और यह है दो प्याज, प्याज आपको सिर्फ कम लेनी क्योंकि ऑलरेडी ये प्याज की ही सब्ज़ी है, तो मैंने सिर्फ दो प्याज लिया है। और यह है चार लाल मिर्ची सूखी वाली और 10 से 12 लहसुन की कलियां हैं, इन्हें मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और अब मैं गैस पे रखूँगी कढ़ाई। कढ़ाई को हम करेंगे गरम और इसमें मैं डालूँगी सरसों ऑयल। आप इस सब्जी को सरसों ऑयल में ही बनाएं, बहुत ही अच्छा टेस्ट और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। सबसे पहले मैं क्या करूँगी, आलू है जो हमारे, उन्हें मैं फ्राई कर लूँगी। फ्राई करके बहुत ही tasty और यम्मी सब्जी बनती है। आप ज़रूर इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैंने तेज़ आंच पर फ्राई कर लूँगी जल्दी जल्दी, ताकि ये फ्राई भी हो जाए और फ्राई होते होते थोड़ा बहुत तो पक ही जाते हैं। ये देखिए बिल्कुल अब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। मैं निकाल लूँगी सारी प्लेट्स में। और अब मैं इसी ऑयल में डालूंगी अपना तड़का। मैं डालूंगी इसमें जो मैंने लहसुन काट के रखे थे ना, लहसुन डालूंगी और अपने डालूंगी लाल मिर्ची। और ये है मेथी दाना। मेथी दाना मुझे पहले डालना था बट मैं भूल गई थी, बट कोई नहीं, साइड में हम इसे डाल देंगे, साइड में ये भी पकता रहेगा। और हाँ, एक चीज़ और, आप इसमें जीरे का तड़का बिल्कुल भी ना लगाएं, मेथी दाने का तड़का ही लगता है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे मैं साइड में करके मेथी दाने को भी पका लूँगी इधर, और इधर लहसुन और हम मिर्ची पका लेंगे साइड में। हमें इसे इस तरीके से गोल्डन कर लेना है प्याज को, सॉरी लहसुन को। और अब हम इसमें प्याज डाल देंगे अपने, प्याज को भी हम गोल्डन कर लेंगे। हमारा जो प्याज है उसका कलर चेंज हो गया है। अभी हमें हल्का सा और इसे ब्राउन करना है। ये देखिए लगभग ये हो ही गया है ब्राउन, ज़्यादा बिल्कुल डार्क नहीं करना। मैं इसमें टमाटर डाल दूंगी अपने। टमाटर मैंने ज़्यादा बारीक नहीं काटा है, मोटा मोटा काटा है। टमाटर अच्छा फ्लेवर देता है इसमें, आप टमाटर बिल्कुल स्किप ना करें। और मैं इसे भी पका लूँगी।
अब हम इसमें ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच, ये है हल्दी आधी चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच और ये सौंफ का पाउडर एक चम्मच। मैं डालूँगी इसमें नमक और ये है हींग, दो चुटकी हींग है ये, हींग ज़रूर ऐड करनी है। और ये है नमक, नमक मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है, मतलब लगभग मैंने डेढ़ चम्मच डाला होगा इसमें, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। सारे मसालों को हम धीमी आंच पर मिक्स करेंगे। सारे मसाले हमारे मिक्स हो चुके हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से। अब मैं इसमें डाल दूंगी अपनी प्याज और प्याज को भी हम मसालों में, टमाटरों में मिला लेंगे। आप चाहो तो ऐसे ही प्याज की सब्जी भी बना सकते हो, मतलब आलू ना ऐड करो, जैसे आलू नहीं पसंद प्याज की सब्जी में तो ये ऐसे भी बहुत ही tasty लगती है। और अगर आप आलू ऐड करना चाहते हो तो आलू भी ऐड कर सकते हो। अब मैं इसमें अपने आलू डाल दूंगी। एक चीज़ और, अगर आप इसे ड्राई रखना चाहते हो तो आप ऐसे ड्राई भी बना सकते हो, पानी बिल्कुल ऐड मत करो, बिल्कुल धीमी आंच पे सेक लो, पक जाएगी बिल्कुल। पर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है, हल्का सा, ज़्यादा बिल्कुल ग्रेवी वाली सब्जी नहीं है, मीडियम सब्जी है ये, तो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें ऐड किया है। मैंने लगभग इसमें एक गिलास पानी डाला है। अभी डालूंगी आधा और अभी थोड़ा सा और डाल देती हूँ, मुझे कम लग रहा है। मैंने इसमें लगभग एक गिलास पानी डाल दिया है। और यह है हमारा गरम मसाला, आप कोई भी ब्रांड का, अच्छे ब्रांड का गरम मसाला डाल दें। अगर आपने घर में आपके पिसे हुए गरम मसाले रखे हैं तो वो भी डाल दें। अब मैं इसे कवर करके मीडियम आंच पे पकाऊंगी लगभग पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं एक बार। वाह, खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है, बट अभी थोड़ा सा मुझे इसे और पकाना है, थोड़ा पानी इसका और कम करना है और सब्जी और गलानी है हमें। चलिए फिर चेक कर लेते हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, लगभग आधे घंटे मैंने इसे मीडियम आंच पर पकाया है। सब्जी हमारी बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। ये देखिए, हल्की हल्की सी इसकी थिक ग्रेवी है। अब मैं इसे बाउल में ट्रांसफ़र करूंगी। चलिए इस बर्तन में मैं इसे निकाल लूँगी।
<clears throat> आप ये सब्ज़ी ज़रूर बनाएँ, आपको बहुत पसंद आएगी। ये देखिए, अगर आप चाहे तो इसे सूखी भी बना सकते हैं, अगर आप चाहे तो इसे ग्रेवी वाली भी बना सकते हैं। ये दोनों तरीके से बहुत ही tasty लगती है हरी प्याज की सब्ज़ी। और अब मैं इसमें इस बाउल में सारी सब्ज़ी डाल दूँगी। अब ये ठंडी हो जाएगी ना तो इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा। अभी गरम गरम है तो मैंने इसे गरम गरम ऐसे सर्व कर लिया। और जो लाल मिर्ची है उसे भी मैं थोड़ा सा गार्निश करने के लिए ऊपर रख दूँगी। और थोड़ा सा मैं इसमें spring onion मैंने बचा लिया था, दो चार धनिया, आप चाहो तो धनिया से कर दो, बट spring onion मैंने डाला है हल्का सा, ताकि थोड़ा सा गार्निश कर दूँ, थोड़ा लुक में भी अच्छी लगे देखने में भी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.